नमस्कार दोस्तों, TradeClue की इंडेक्स एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं कि कल nifty और banknifty में हम ट्रेड्स कहाँ और कौन से लोकेशन पे ले सकते हैं। तो यहाँ पर nifty फिफ्टी का हमने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है। तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन जाते हुए दिख रही है जहाँ से nifty बार बार रिजेक्ट हो रही है। एग्जैक्ट आज भी वहीं से रिवर्सल हुआ है बैंक nifty में। सो, एक चीज तो यस डेफिनेटली तय है कि जब तक ये ट्रेंड लाइन अब nifty क्रॉस नहीं करने वाली तब तक अपसाइड कैप हो गई है हमारी। और जैसे कि आप देख सकते हो कि आज की कैंडल को अगर हम गौर से देखें तो ऑलमोस्ट हमें five to six candles, one two three four five, fifth five green five green five green candle के बाद हमें आज फर्स्ट टाइम अगर आप देखोगे तो एक शूटिंग स्टार कैंडल मिली है। तो शूटिंग स्टार और वो भी हमें मिली है एग्जैक्टली resistance पे। तो यहाँ पर अगर हम एक बॉक्स ड्रॉ कर ले तो ये हमारे लिए एक resistance जोन है, एक चीज याद रखिए। सो resistance पे शूटिंग स्टार मिलना मतलब प्राइस बेरिश होती है क्या? तो नहीं। जब तक अब प्राइस इसके नीचे क्लोज ना दे, इस कैंडल के नीचे अगर क्लोजिंग हमें मिलती है, एक बेरिश कैंडल से अच्छे से क्लोजिंग मिलती है, तो डेफिनेटली हम फिर ये एसएल रख के फिर हम वापस से यहाँ पर एक हमारी शॉर्ट सेल की पोजीशन बना सकते हैं और जो हमें फिर से लेके आएगी सत्रह हजार दो सौ पचास और सत्रह हजार के लेवल्स के आसपास। तो चलिए अब फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम में देखते हैं कि अब हम कहाँ पर कल कैसे ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम में जैसे कि हम यहाँ पर चार्ट लगा लिया है, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जोन है, ये जो लेवल है आप देख सकते हो ये एक ब्रेकआउट जोन है सत्रह हजार पाँच सौ पचास का। सो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए support का काम करेगा कल। resistance के लिए हम ये एक लेवल हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये जैसे कि आप देख सकते हो ये एक लेवल भी हमारे लिए आज जो resistance का काम किया है। अब एक काम करते हैं कि TradeClue के टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल देखते हैं। तो TradeClue के टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल कहाँ कहाँ है इंपॉर्टेंट। सो डाउन साइड में जैसे कि आप देख सकते हो मैक्स पेन लेवल है, लेकिन उसके ऊपर डीएस है, तो डीएस काफी दूर है कल। तो एक चीज इंपॉर्टेंट है कि resistance और support थोड़े से दूर दूर है, तो हमेशा हम यही कहते हैं अगर support resistance अगर दूर होंगे तो यस डेफिनेटली मार्केट में मोमेंटम स्लो होता है, ऑप्शन बार थोड़ी सी प्रॉपरली रिस्क मैनेज करके ट्रेड कीजिए। अब यहाँ पर हमें एक चीज तो क्लियर है कि अब ये हाई बनने के बाद फिर से नया हाई नहीं बन रहा है, इसका मतलब यस डेफिनेटली शॉर्टर टर्म में एक थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है, शॉर्टर टर्म में, पोजिशनल वाइज नहीं बोल रहे हम। अब ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ पर एक चीज कर सकते हैं, कल अगर इसी जोन में ओपन होता है और यहाँ पर resistance लेता है, इस जोन के पास अगर resistance लेता है और फिर यहाँ पर हमें कोई भी सेल पैटर्न मिलता है तो एक सेल हम ट्रेड ले सकते हैं जो कि हमें लेके जाएगा फर्स्ट टारगेट डेली support के बाद, सेकंड टारगेट हमें लेके जाएगा सत्रह हजार पाँच सौ से सत्रह हजार पाँच सौ पचास के पास। अगर ये नहीं होता, गैप डाउन ही ओपन होता है तो यस ये एक अच्छा बाइंग जोन भी है क्योंकि ये प्रीवियसली ब्रेकआउट भी है, यहाँ पर एक अच्छी स्ट्रॉन्ग मारूबोजू कैंडल भी है। हो सकता है एक छोटा सा हमें एक अपसाइड में पुल बैक मिल सकता है जो हमें लेके जाएगा यस्टरडे क्लोज तक पहले टेस्ट आउट करने। एक्सट्रीम गैप अप पे अब एक चीज याद रखनी है, अब जब तक बाइंग के लिए हम नहीं सोचेंगे पोजिशनल बेसिस में जब तक आज का हाई नहीं निकलेगा, सत्रह हजार छह सौ अस्सी का लेवल जब तक नहीं निकलेगा। अब चलिए banknifty में देखते हैं तो क्या banknifty में भी सेम यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो एक ट्रेंड लाइन है जिसको banknifty बार बार रिस्पेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर एग्जैक्ट यहाँ पर जब गया था तभी से तभी फिर फॉल आया था, फिर से यहाँ गया फिर से एक बड़ा फॉल आया था, ये अब थर्ड टाइम गया। एक चीज याद रखिए, अब यहाँ पर तो फिर क्या ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होगी क्या? तो नहीं, हमें यहाँ वेट करना होगा। अगर यहाँ एक कंसोलिडेशन होता है, कंसोलिडेशन यानी क्या, डेली टाइम फ्रेम में एक रेंज बना देता है, क्योंकि हमें एक अच्छी खासी अपसाइड मूव मिल चुकी है ऑलरेडी। अपसाइड मूव के बाद अब यहाँ पर एक रेंज बना देता है, रेंज बनाने के बाद ये रेंज को अगर ब्रेकआउट करेगा एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल से, तो यस डेफिनेटली यहाँ पर हमें फिर एडिशनल एक अपसाइड जो हमें लेके जाएगा 41,400 से 41,500 और उसके बाद नेक्स्ट टारगेट होगा डायरेक्टली 42,000 के बाद। लेकिन कब, जब ये अब ये कैंडल का इस कैंडल के हाई के ऊपर प्राइस यहाँ पर सस्टेन होगी। अब चलिए देखते हैं 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पर कि क्या हमें banknifty में करना चाहिए। तो 15 मिनट्स टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं, यस डेफिनेटली ये एक इंपॉर्टेंट support है। सो यहाँ पर हम एक बॉक्स मार्क कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ से ही प्रीवियस रैली भी हुई है 40,550 से 40,600 का लेवल। और resistance के तौर पे फिर आज यहाँ से ये जो लेवल है जहाँ पर ये मार्केट आके रुका है, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट देखिए पहले support का काम कर रहा था ये लेवल और अब जाके ये resistance का काम कर रहा है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो क्लियरली पहले यह support था तो ये support का काम कर रहा था। आज अगर आप देख सकते हो तो ये ब्रेकडाउन होके ऑलमोस्ट इसके नीचे ही ओपन है। तो अगर हम आ, पहले हम अपने TradeClue के टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल देख लेते हैं। तो टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल हमने इनेबल कर दिए हैं और डाउन साइड में अगर हम देखेंगे तो यस हमारा जहाँ बॉक्स है थोड़ा सा नीचे है, लेकिन उसके पहले दो इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है वीकली support और डेली support. अब हमें क्या करना चाहिए, तो हमें एक चीज याद रखनी है, अगर मार्केट इसी जोन में ओपन होता है, इस जोन में ओपन होता है और इस जोन को अगर नीचे के साइड में ब्रेक करता है, यस एक बेरिश कैंडल के साथ, तो 40,750 के बाद डायरेक्टली नेक्स्ट हमारा टारगेट जो डाउन साइड में मिलेगा 40,600 से चालीस हजार पाँच सौ पचास से चालीस हजार छह सौ। अगर in case gap up open हो जाता है, गैप अप ओपन होता है तो आपको ये क्लियरली पता है अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में आप फिर फिर से शॉर्टर पीरियड में, शॉर्टर पीरियड यानी क्या कि 15 मिनट में यहाँ पर एक काइंड ऑफ price action बन रही है, लोअर हाइज लोअर लोज बन रही है, राइट। सो फिर से resistance पे मिलता है, resistance पे हमें एक बेरिश कैंडल के लिए वेट करना होगा। एक कोई भी shooting star, bearish engulfing, double top, triple top pattern बनता है, यस बिल्कुल यहाँ पर सेल कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट आपका स्ट्रेस क्लोज होगा, सेकंड टारगेट आपका डब्ल्यू एस और डी एस होगा। और अगर एक्सट्रीम गैप डाउन होता है तो गैप डाउन में फायदा नहीं होगा, कभी भी गैप डाउन में सेल नहीं करना चाहिए, क्योंकि मार्केट अगर एक अप ट्रेंड में है, जब जब गैप डाउन होगा तो बायर्स आके मार्केट को फिर से एक बार ऊपर लेके जाने की कोशिश जरूर करेंगे। क्योंकि हमने अभी banknifty की एनालिसिस की, एक बार हम ये देख लेते हैं कि उसकी कंपोनेंट्स कौन कौन से support कर रहे हैं। सो यहाँ पर as expected H D F C bank ने continuous almost four five six candles के बाद यहाँ पर एक बेरिश कैंडल बनी है। सो ये भी एक resistance लेवल ही है, तो resistance लेवल के पास यहाँ पर आके रुक गया, एक हॉल्ट हुआ है। सो अब इसका मतलब बेरिश होगा क्या? नहीं। एक चीज याद रखिए, अब यहाँ पर अगर टाइम स्पेंड करता है और टाइम 2 से 3 सेशन स्पेंड करके फिर निकलता है, क्योंकि एक चीज याद रखिए H D F C bank के सैटरडे को रिजल्ट्स आने वाले हैं। सो हो सकता है एक्सपेक्टेशंस के ऊपर, एक्सपेक्टेशंस के बिहाफ पे ऑलरेडी इसको भगा दिया है, तो हो सकता है यहाँ पर ये थोड़ा सा अब 2 से 3 सेशंस के लिए ये, क्योंकि इस फ्राइडे को भी हमारी छुट्टी होने वाली है, तो बचे हैं 3 ही सेशंस, तो हो सकता है 3 सेशन थोड़ी सी वोलेटिलिटी इधर क्रिएट करे, फिर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ जाए बेसिकली थर्सडे को, और फिर से एक अच्छा रिजल्ट आने के बाद फिर से एक up trend, healthy up trend यहाँ पर कंटिन्यू हो सकता है। आईसीआईसीआई बैंक यस एक resistance रिजेक्शन हुआ है। नेक्स्ट support आईसीआईसीआई बैंक के लिए ये वाला लेवल है 840, 850 से लेके 855। सो होपफुली ये यहाँ तक आके फिर यहाँ से एक अप ट्रेंड अच्छा खासा अपसाइड में हमें देखने को मिल सकता है। आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा सा बेरिश लग रहा है क्योंकि ऑलमोस्ट resistance से ही नीचे आया है फिर से। अब इसके पास इंपॉर्टेंट जो support है वो एक फॉर्म ऑफ वीकली support और मंथली support है। अगर ये लेवल्स होल्ड करता है इस लेवल से या तो एक रिवर्सल एक्सपेक्टेड है या तो मंथली support से एक रिवर्सल हमें एक्सपेक्टेड है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देखते हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कोई नहीं, एक कंसोलिडेशन में एक अलग ही जोन में चला गया है वो। जब तक अब ये वाली 533 का लेवल नहीं निकलता तब तक यस डेफिनेटली एक अपसाइड मोमेंटम नहीं मिलेगा। और डाउनसाइड में भी अगर सेल पोजीशन भी देखनी है तो डाउनसाइड में फिर वीकली support ब्रेक होना चाहिए, तब जाके हमें 517 या 510 के लेवल्स दिखेंगे और ये लेवल्स ब्रेक करने में सीधे वापस 500 के लेवल्स दिखेंगे। ये इन्फॉर्मेशन आपके सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, अपने रिस्क को संभाल के ट्रेड कीजिए। TradeClue के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए।